हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल health7 में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जब हम फर्स्ट टाइम मम्मा बने होते हैं तो हमें आइडिया नहीं होता है कि बच्चे को कैसे संभालना है, बच्चे को कैसे पकड़ना है, कैसे ब्रेस्ट फीड कराना है, बच्चे को कैसे सुलाना है, बच्चे को कैसे नहलाना है, कैसे गोदी लेना है। ये सारी चीज़ें हमें नहीं पता होती हैं। ख़ास तौर से जब बच्चे की पहली सर्दी होती है उसमें विशेष देखभाल की ज़रूरत होती है। जैसे हम बच्चे को डेली नहीं नहला पाते हैं तो बच्चे को हम स्पंज बाथ देते हैं, बच्चे का बस हम शरीर पोंछ देते हैं। लेकिन इसके बीच में हमें ये ध्यान देना होता है कि बच्चे का आँख, जीभ, नाक और कान, ये चार चीज़ों की सफाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। कई हमारे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने कमेंट किया कि मैम बताइए कि बच्चे की हम जीभ कैसे साफ़ करें। कुछ लोगों ने कहा बच्चे की आँख कैसे साफ़ करें। तो अब मैंने सोचा कि अलग-अलग वीडियो बनाने से बेहतर है कि मैं एक वीडियो बनाऊं जिसमें मैं बच्चे का जीभ, बच्चे का नाक और बच्चे के आँख और कान, चारों चीज़ों को कवर करूं, ताकि आप एक वीडियो में ही सारी चीज़ों को समझ पाएँ। क्योंकि सर्दियों के सीज़न में ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम अपने बच्चे को डेली बात नहीं करा रहे होते हैं। इस बीच हम अपने बच्चे के क्लीनअप, उनकी साफ़ सफाई का कैसे ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और health7 पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बच्चे के जीभ की बात करें तो बच्चे की जीभ की सफाई, अगर हमारा बच्चा छः महीने से छोटा है उस केस में हमें कैसे करना है और छः महीने से बड़ा है उस केस में कैसे करना है, आज हम दोनों के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड, जो हमारा बच्चा सिक्स मंथ से छोटा होता है, छः महीने से छोटा होता है, तो आप बच्चे के जीभ की सफाई रेगुलर बेस पे दिन भर में एक बार ज़रूर करें। ख़ास तौर से जब बच्चा फार्मूला मिल्क ले रहा हो, ऊपर का दूध ले रहा हो, डिब्बे का दूध, उस केस में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ऐसे में बच्चे को माउथ इन्फेक्शन होने के खतरा ज़्यादा होते हैं। तो आपको बच्चे के जो जीभ है उसको कैसे साफ़ करना है, फ्रेंड्स, आपको गुनगुना पानी लेना है। वो पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, वो गुनगुना पानी हो, ताकि बच्चा अच्छे से उसको सर्वाइव कर पाए, सह सके। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, गुनगुना पानी लेना है, उसमें कॉटन का कपड़ा, जैसे ये कॉटन का अंगोछा है, उसमें आपको डिप करना है। डिप करने के बाद उसको अच्छे से ऐसे निचोड़ लेना है ताकि वो सिर्फ सिमसिमा रहे, वो पूरा गीला ना रहे, उसमें से पानी ना चुए, बस वो सिमसिमा रहे। उसके बाद आपको बिल्कुल अपने इस हाथ पे इस तरीके से, देखिए ये उंगली है और मैंने इस तरीके से लिया, ऐसे करके, अ, बच्चे का जीभ निकाल के इस तरीके से आपको उसकी सफाई करनी है। और जब आप इस तरीके से बच्चे की जीभ की सफाई कर रहे हो तो आपको एक चीज़ और ध्यान देना है कि जो बच्चे का गम है, जहाँ से दांत आते हैं, दांत आए हों या ना आए हों, लेकिन आपको गम की भी वो सफाई अच्छे से करनी है ताकि बच्चे का जीभ और बच्चे का गम दोनों साफ रहे, ताकि आपका बच्चा इन्फेक्शन से बचा रहे।
ये काम आपको दिन भर में एक बार ज़रूर करना है। आप बच्चे को डेली बात नहीं करा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, जब आप बच्चे को स्पंज बाथ दे रहे हैं उस समय आप ये काम कर दीजिए, इस चीज़ का ध्यान देना है। अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर है, उस केस में मार्केट में एक टूथब्रश आता है जो स्पेशली बच्चों के लिए आता है, और उसके जो मतलब ब्रश जो होते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, वो बच्चे को कोई हार्ड नहीं, कोई ठेस नहीं पहुंचाते हैं। आपको उसे लेना है और अपने उंगलियों में उसको लगा लेना है और अपनी उंगलियों से ही बच्चे का जो जीभ है, ये जो टंग है, उसको अच्छे से क्लीन करना है। उससे आप देखेंगे कि बच्चे का जो जीभ है वो क्लीन हो जाएगा, बच्चे के गम अच्छे से क्लीन हो जाएंगे, मतलब सारी चीज़ें अच्छे से साफ़ हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, आपको जब बच्चा छोटा है, जब तक बच्चा ब्रश नहीं कर रहा है, जब तक बच्चा वो टंग क्लीनर नहीं यूज कर रहा है, तब तक आप बच्चे पे उसकी साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखेंगे। आप बच्चे को छः महीने से छोटा है तो कॉटन के कपड़े से बच्चे की जीभ साफ़ करेंगे दिन में एक बार। बच्चा छः महीने से ऊपर है तो आप मार्केट से बच्चों वाला ब्रश लेके आए जिससे बच्चे की जीभ साफ़ हो सके। आप उसको ज़रूर बच्चे पे अप्लाई करें और बच्चे की जीभ को साफ़ करें। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा है कि बच्चे का नाक। जितना बच्चे का जीभ ज़रूरी है कि बच्चे को माउथ इन्फेक्शन ना हो, उतना ही बच्चे की नाक साफ़ करना ज़रूरी है। अक्सर हम देखते हैं सर्दियों के सीज़न में बच्चे को जब सर्दी जुकाम होता है तो हम देखते हैं कि बच्चे का नाक या तो बहुत ज़्यादा बह रहा होता है या फिर बच्चे का नाक जो है वो ब्लॉक हो जाता है, बंद हो जाता है। बंद होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसे में हम बच्चे के नाक की सफाई कैसे करें? सबसे आसान तरीका ये है, क्योंकि उस समय बच्चे का जो नाक होता है बहुत नैरो, ये जो ये जो चीज़ है ये बहुत ही पतला होता है, तो उसको हम किस, कोई चीज़ डाल के तो साफ़ नहीं कर सकते हैं। और जब अगर हम डाल के साफ़ करेंगे तो बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम होगी, ऐसे में बच्चा ठीक से सांस नहीं ले पाएगा और बच्चा बहुत ज़्यादा रोएगा, चिड़चिड़ा महसूस करेगा। तो आपको क्या करना है कि मार्केट में एक नोजल ड्रॉप आता है, आप उससे लेके आइए। आप बच्चे के नाक में दो से तीन बूंद डाल दीजिए, आप देखेंगे कि बच्चे का नाक खुल जाएगा और जो गंदगी होगी वो बाहर आ जाएगी। फिर आप बच्चे का नाक अच्छे से ऐसे इस तरीके से साफ़ कर दें। और जब आप इस तरीके से साफ़ कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा कॉटन के कपड़े से ही साफ़ करना है, कॉटन के कपड़े से ही साफ़ करना है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा हार्ड मतलब बहुत टाइट हाथों से ऐसे नहीं साफ़ करना है खींच के, ऐसे हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से आप साफ़ कर दीजिए। एक काम। दूसरा जो हमारा उपाय है वो ये है कि आप बाथरूम में या किसी जो बहुत छोटा कमरा हो जहाँ पे भाप बहुत ज़्यादा मतलब बाहर तक ना जा पाए, आप ऐसे कमरे में बच्चे को रखें, जैसे वॉशरूम हो गया, आप वहाँ एक बाल्टी गर्म पानी रख दें, इतना गर्म हो कि उसके भाप पूरे निकल रहे हों। आप बच्चे को कुछ देर वहाँ रख दीजिए, आप देखेंगे कि उसके भाप जब अंदर जाएंगे बच्चे के तो जो भी वो नाक बंद है, ब्लॉक है, वो मेल्ट हो जाएगा और वो बच्चे का निकलने लगेगा सब गंदगी। फिर आप उसको अच्छे से कॉटन का कपड़ा लेकर के इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से साफ़ कर दीजिए।
कभी-कभी क्या होता है कि सर्दियों के सीज़न में जब बच्चे को सर्दी जुकाम होता है तो यहाँ पे पपड़ी जैसी जम जाती है। कुछ घर वालों को तो मैंने देखा बिल्कुल ऐसे ऐसे रगड़ रगड़ के छुड़ाते हैं, लेकिन ये काम आप मत करिए, ऐसे में बच्चे को बहुत दिक्कत होता है, कट जाता है वो। तो आपको क्या करना है कि थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है, उसमें कोई कॉटन का कपड़ा खूब अच्छे से भिगा लेना है। भिगाने के बाद उसको थोड़ा सा निचोड़ लेना ताकि कपड़ा सिमसिमा रहे। बच्चे का जो नाक है जहाँ पपड़ी जमा है वहाँ पे बिल्कुल ऐसे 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 उससे ऐसे ऐसे हल्का हल्का लगा दीजिए। लगाने के बाद थोड़ी देर एक मिनट या तीस सेकेंड आप उसको छोड़ दीजिए। फिर आप फिर थोड़ा सा गुनगुना करके, मतलब कपड़ा जो है गुनगुने पानी में डिप करके निचोड़ के फिर हल्के हल्के हाथों से साफ़ करिए, ईजिली साफ़ हो जाएगा, बच्चे को प्रॉब्लम भी नहीं होगी, कटेगा भी नहीं। तो इस तरीके से हमें बच्चे का जो नाक है वो साफ़ करना है। फ्रेंड्स, तीसरा है कि बच्चे का आई, आँख को हम कैसे साफ़ करें। तो बच्चे की जो आई है वो बहुत ही सेंसिटिव होती है, बहुत ही मतलब नरम होता है, उसको क्लीन करने में हमें कोई भी आ, मतलब मिस्टेक नहीं करना है ताकि जिसकी वजह से बच्चे को प्रॉब्लम हो। अक्सर हम देखते हैं कि बच्चा जब हमारा सो के उठता है उस समय बच्चे की आई साफ़ करना बेस्ट होता है। तो बच्चे की आई हमें क्या करना है कि कॉटन का बॉल लेना है, उसको हल्के गुनगुने पानी में डिप करना है, निचोड़ लेना है और यहाँ से लेके ऐसे इस तरीके से लेके यहाँ तक आप उसको साफ़ करिए। फिर आप उसको फेंक दीजिए। फिर दूसरा कॉटन का बॉल लेना है, फिर उसको गुनगुने पानी में डिप करना है और फिर सेम आपको इस तरीके से साफ़ करना है। और आप एक कॉटन का बॉल एक बार भी साफ़ करेंगे, दूसरी बार जब आप साफ़ करेंगे तो दूसरा कॉटन का बॉल यूज करेंगे। इस तरीके से दो से तीन बार आप एक आँख साफ़ करिए और दो से तीन बार आप इधर का आँख साफ़ करिए, तो आप देखेंगे कि बच्चे की आँख जो है वो पूरी तरीके से क्लीन है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके बच्चे का जो आँख है वो सट रहा है, कीचड़ आ रहा है, स्टिकी हो रहा है या फिर बच्चे की आँख से बार बार पानी आ रहा है, उस केस में आपको क्या करना है, क्योंकि जब यहाँ कीचड़ होते हैं, आँख सटा होता है, ये जो भौवा है बच्चे का, ये भी आईब्रो जो है वो सटा होता है, तो ऐसे भी थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो आपको क्या करना है कि बच्चे का जो पलक है उसको तोड़ना नहीं है, क्योंकि जब सटा होता है ना तो पलक जल्दी से टूट जाता है जब आप ऐसे ऐसे रगड़ के छुड़ाते हैं। नहीं, आपको क्या करना है, बच्चा आपका रिलैक्स है, सोया है, आप हल्का सा गुनगुना पानी लीजिए, कॉटन का बॉल लीजिए, उसे धीरे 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 ऐसे करिए कि पहले वो जो सटा हुआ जो कीचड़ है वो नरम हो। जब वो नरम हो जाए तब आप हल्के हल्के हाथों से उसे साफ़ करिए। और अगर ज़्यादा कीचड़ हो रहा है, आँख से बार बार पानी गिर रहा है, तो ऐसे में आप डॉक्टर को दिखाइए। आपके डॉक्टर जो आपको डिस्क्राइब करे, जो बताए, फिर आप वो फार्मूला बच्चे पे यूज करिए, जो ड्रॉप दे आप वो डालिए, जिस तरीके से बोले आप उस तरीके से बच्चे की आँख की सफाई करिए, अगर ऐसा है तो। वरना आप नॉर्मल है बच्चा, ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रही, तो आप घर पे ईजिली जैसे मैंने बताया उस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो बच्चे का कान है। बच्चे के कान की सफाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर हम देखते हैं बच्चे का कान बहने लगता है या बच्चे के कान में पपड़ी जम जाता है या बच्चे के कान से ब्लड आने लगता है। तो उस केस में हमें क्या करना है कि बच्चे के कान को जब भी हम बच्चे को नहला रहे हैं तो हल्का गुनगुना पानी लेना है, कॉटन का कपड़ा डिप करना है। कभी भी हम बच्चे के कान में जो कान साफ़ करने के लिए आता है रुई जैसा, आप लोग समझ रहे हैं ना, जो आई बर्ड्स आते हैं, उससे नहीं साफ़ करना है। आपको हमेशा सूती कपड़े से, कॉटन के कपड़े से ही साफ़ करना है। आप उसको लीजिए, हल्के गुनगुने पानी में डिप करिए, निचोड़िए और इस तरीके से जो बच्चे का एक्सटर्नल जो ईयर है, जो ये आगे का है, ये इस तरीके से आप ऐसे साफ़ करिए। इस तरीके से देख लीजिए आप लोग, इस तरीके से आप इसको साफ़ करिए। और जो अंदर आप देख रहे हैं पपड़ी जमी हुई है या बच्चे को ब्लड आ रहा है या कुछ भी, तो उस केस में आप उसमें कुछ डालिए नहीं, क्योंकि बच्चे का जो कान होता है वो बहुत ही मुलायम होता है, बहुत ही सेंसिटिव होता है। तो ऐसे में आप डॉक्टर को दिखाइए कि वो हम कैसे सही कर सकते हैं। डॉक्टर जो भी आपको ड्रॉप दे आप वो डालिए, लेकिन आप खुद से ट्राई मत करिए। आपको एक चीज़ करना है कि जब आप बच्चे का ये इधर का कान सफा रहे हैं तो आपको बच्चे के पीछे का कान, क्योंकि अक्सर जो छोटे बच्चे होते हैं हम उनका पीछे का कान यहाँ का ये चीज़ नहीं साफ़ करते हैं, और हम देखते हैं कि बच्चे का जो पीछे का ये कान होता है चिपकने की वजह से वहाँ पे कट लग जाती है या फिर इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे मवाद आने लगते हैं, ब्लड आने लगता है, छोटे-छोटे फोड़े हो जाते हैं। तो आपको इस चीज़ को बच्चे को नहीं होने देना है। आपको क्या करना है, जब आप बच्चे का यहाँ का कान साफ़ कर रहे हैं तो आपको सेम करके बच्चे के पीछे का ये चीज़ भी आपको साफ़ करना है और ये काम आपको डेली करना है। तो फ्रेंड, जो अभी मैंने बताया बच्चे का जीभ कैसे साफ़ करना है, बच्चे का नाक कैसे साफ़ करना है, बच्चे की आँख और बच्चे का कान, ये काम आपको दिन भर में एक बार ज़रूर करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि बच्चे को कोई भी इन्फेक्शन नहीं होगा, आपका बच्चा स्वस्थ रहेगा, अच्छा रहेगा। क्योंकि छोटे बच्चों पे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है ये सारी चीज़ें साफ़ करना, लेकिन करना तो पड़ेगा ही। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल था कमेंट करके बताइएगा। आपके जो फ्रेंड्स हैं <clears throat> आप उन्हें भी शेयर करिएगा, क्योंकि जो भी न्यू मदर है उनको नहीं आइडिया होता है, ये वीडियो देख के वो कुछ सीख पाएंगी। और health7 पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जो भी बेबी रिलेटेड मैं वीडियो बनाती हूँ उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे, आप उसे मिस ना करें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.